नमस्कार दोस्तों, योर्स ओन चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज की वीडियो हम लेके आए हैं, ये एक C18 एम्पलीफायर है। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये बिल्कुल ऑन नहीं हो रहा है, इसमें पावर नहीं आ रही है। तो ये मैंने इसके पहले से नट खोल के रखे हैं, तो चलिए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक काफ़ी हैवी ट्रांस एम्पलीफायर है। ये मुझे लगता है कम से कम 5000 वाट का एम्पलीफायर है, इसके जो ट्रांजिस्टर्स हैं उनको देखते हुए। तो इसके अंदर तो हमें कहीं भी कोई रेजिस्टेंस वगैरह जहाँ कोई भी जला हुआ कुछ दिखाई नहीं दे रहा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका फ्यूज़ चेक करेंगे कि इसका फ्यूज़ उड़ा हुआ है या नहीं। तो ये देखिए, ये इसका फ्यूज़ कुछ इस तरह से आता है। ये हमने इसका फ्यूज़ निकाल लिया। तो जैसे आप देख सकते हैं, तो ये फ्यूज़ जो है बिल्कुल मुझे सही लग रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको हम फिर से हम लगा देंगे। तो इसके बाद हमारा जो है मेन लीड तो इसका काफ़ी मोटा है, उसके सड़ने के चांसेस बहुत कम है। तो उसके बाद ये जो मेन पावर सप्लाई जो जिसे हम soft स्टार्ट सर्किट होता है, तो ये देख सकते हैं इसमें आपको कुछ जला हुआ दिखाई दे रहा है। ये इसका जो soft स्टार्ट सर्किट होता है, तो ये एनटीसी होती है जो कि सर्किट में लगी होती है, तो ये जल गई है। तो उसके लिए हमें ये इसका फ्रंट का जो प्लेट है ये खोलना पड़ेगा और फिर हम सॉफ्ट स्टार्ट की जो पीसीबी है इसको बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमने इसको खोल लिया है अंदर से। तो आप देख सकते हैं कितनी बुरी तरह से ये दोनों जल गई हैं एनटीसी। तो इसका नंबर आप देख सकते हैं 20d 20, तो इसके ऊपर लिखा हुआ है। तो पहले हम इसको लगा के देखे थे, मुझे लगता है कि इसी का फॉल्ट होगा। तो उसके लिए हम इसकी पीसीबी बाहर निकाल लेंगे। ये आपने जो है जब भी कोई वायर इस तरह से खोलनी है ना, जहाँ तो आप उसका मोबाइल में फ़ोटो खींच के रख लीजिए, जिससे कि आपको बाद में याद रहे कि कौन सा वायर कहाँ पर जुड़ा हुआ था। नहीं तो फिर ऐसे आपको याद नहीं रहेगा, गड़बड़ हो जाएगी। तो इस तरह से आपने इसको खोल लेना है। तो देखिए हमने इसकी पीसीबी बाहर निकाल ली है, soft स्टार्ट सर्किट जो होता है। तो ये देखिए, तो ऐसे अगर हम चलाना चाहें तो इसको डायरेक्ट भी चला सकते हैं, लेकिन उससे क्या होता है कि एम्पलीफायर को एकदम से जो है लाइट में जो है झटका लगता है। तो ये हमारे पास जो है 20d 20 नहीं थी, तो हम क्या करेंगे, ये 10d 20 वाली लगा देंगे। तो उसमें दो लगी थी, इसमें हम चार जो है इसको सीरीज़ में जोड़ के लगा लेंगे। तो वो उसके बराबर इस तरह से देखिए हमने जो एनटीसी जो है चारों के चारों सीरीज़ में जोड़ लिए हैं। इस तरह से अच्छे से इसको सोल्डरिंग करके तो उसके बाद हम इसको इसके सर्किट में इस तरह से लगा दिया, ये देखिए। तो ये देखिए मैंने इसको ग्लास स्लीव से इसको अच्छे से इंसुलेट कर दिया है ताकि ये और थोड़ा थोड़ा एक दूसरे से दूर रखना, क्योंकि जब ये हीट होती हैं तो इसलिए थोड़ा इसको दूर रखेंगे। तो अब हम इसको ट्रांसफार्मर में फिट करके चेक करेंगे। तो जैसे आप देख सकते हैं हमने इसकी पीसीबी फिर से उसी तरीके से बंद कर दी है। तो उसके बाद हम इसको जो है लगा कर देखेंगे कि ये ऑन होता है कि नहीं। तो मेनली लगा दी है हमने। तो ये देखिए, तो दोस्तों ये देखिए हमारा एम्पलीफायर जो है ऑन हो गया। तो इसमें बस यही छोटा सा प्रॉब्लम था। तो इस तरह से आप अगर थोड़ा बहुत इसका नॉलेज रखते हैं तो आप खुद भी मतलब छोटी मोटी जो है इसकी ख़राबी ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह से मैं आगे और भी वीडियो लाता रहूँगा। तो उसके लिए आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल जो नोटिफिकेशन है उसको ऑल पे कर लीजिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसको हम अभी टेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि इसमें सिर्फ पावर फेलियर का ही फॉल्ट था, तो जो कि हमारा सॉल्व हो, हो गया है। तो बस दोस्तों आज का वीडियो इतना ही।